मेरे प्रिय आत्मन, सहजयोग में आज दूलनदास का एक पद लेने जा रहे हैं। कहने का अंदाज दूलन साहब का बड़ा ही प्यारा है, बड़ा ही अनूठा है। कहते हैं, धन मोरी आज सुहागन घड़ियाँ। एक संत और संसारी में यहीं पर भेद हो जाता है। संत धन्यता में जीता है, संसारी शिकायत में जीता है। कहते हैं धन्य धन्य हो गया मैं। और एक बात याद रखो, कुछ भी घटित हो, संत अहोभाव व्यक्त करेगा, धन्यता व्यक्त करेगा, और कुछ भी घटित हो, संसारी शिकायत व्यक्त करेगा। बस ये बड़ा फर्क समझना। तो कहते हैं धन्य हो गया मैं। और दूसरी बात कहते हैं आज। संत हमेशा आज और अभी में जीता है, संसारी हमेशा अतीत और भविष्य में जीता है। कहते हैं दूलनदास, धन मोरी आज सुहागन घड़िया, धन्य हो गया मैं, मेरा आज धन्य हो गया, मेरा यह क्षण धन्य हो गया, और आज की यह घड़ी सुहागन घड़ी हो गई। कहते हैं कबीर साहब इसको, धन सो घड़ी मुहूर्त दीना, जब गृह आए हरि के जना। दूलनदास भी क्यों कह रहे हैं कि धन्य हो गए हम, धन आज मोरी सुहागन घड़िया, क्यों? आज मोरे अंगना संत चली आए। संत आया है आज मेरे आंगन पाहुन बन करके, मेरा गुरु आया है आज मेरे अंगना पाहुन बन करके, इसलिए तो आज मैं धन्य हो गया। और संत के आगमन से बड़ी धन्यता तुम्हारे जीवन में कुछ भी नहीं हो सकती। इसी बात को कबीर साहब कहते हैं, धन सो घड़ी मुहूर्त दीना, जब गृह आए हरि के जना। वह मुहूर्त, वह दिन, वह घड़ी धन्य है जब कोई संत तुम्हारे आंगन में आता है। दर्शन देखत यह फल भया। और संत दर्शन का फल क्या हुआ? कबीर साहब कहते हैं, नैना पटल दूर वे वह गया। आंखों के सामने जो एक पर्दा लगा था, एक जो घूंघट थी, वो जो अहंकार का घूंघट था, वो जो भ्रम का पर्दा था, वह तो संत दर्शन मात्र से हट गया, वह पर्दा समाप्त हो गया, वह पर्दा। शब्द सुनत संसा सब छूटा। और संत ने ओंकार को सुनवा दिया, नाम को सुनवा दिया, राम से परिचय करा दिया। तो फिर क्या हुआ? शब्द सुनत संसार सब छूटा, मेरे सारे संशय विदा हो गए। श्रवण कपाट बजर था टूटा। ये एक वज्र कपाट है, जहां आज्ञा चक्र है तुम्हारा, जहां शिवनेत्र है तुम्हारा, वह वज्र कपाट है, वो किसी चाबी से नहीं खुलता, वो केवल गुरु जो चाबी देता है तुमको, उस चाबी से वो खुल जाता है। उसी को इशारा करते कबीर साहब कहते हैं, वह जो वज्र कपाट था आज्ञा चक्र का, शिवनेत्र का, दसवां द्वार का, वहां का वो ताला खुल गया, वो टूट गया कपाट, और अब भीतर परमात्मा का पूरा दृश्य नजर आता है, परमात्मा का खजाना मिल गया मानो।
कहते हैं दूलनदास, आज मोरे अंगना संत चली आए, आज धन्य हो गया मैं, ये घड़ी धन्य हो गई, ये बेला धन्य हो गई, मेरे आंगन में पाहुन बन करके आज संत आया है। लेकिन संत कौन है? है संत वही जो हर पल हरि से जुड़कर जीवन जीता। ये संत की परिभाषा, जो सदा सुमिरन में जीता है, सदा जो नाम से जुड़ करके जीता है, वही संत है। है संत वही जो हर पल हरि से जुड़कर जीवन जीता है, जो सुषमन तीर बना कुटिया अनहद का अमृत पीता है। जो बाएं सांस चलती है उसको ईड़ा योग में कहते हैं, जो दाहिने सांस चलती है उसको पिंगला योग में कहते हैं। संत हमेशा समस्वर होकर के जीता है, दोनों स्वर बराबर चलते हैं, इसलिए सुषमन के तीर पर वो अपनी कुटिया बना करके जीता है। और केवल जीता नहीं है, सुषमन के तीर पर वो सदा नाम का अमृत पीते हुए जीता है। जिसलिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, अमृतवाणी हर हर तेरी, सुन सुन होए परम गति मेरी। सदा अमृत जो पीता है नाम का, वही तो संत है। फिर सुबह नहीं, फिर शाम नहीं, फिर समय नहीं होता वहां पर। नानक सुन्न समाधि में नहीं सांझ नहीं भोर। नानक देव जी कहते हैं कि समाधि की घड़ी ऐसी होती है कि वहां समय नहीं होता, वहां सांझ नहीं होती, वहां भोर नहीं होता। फिर सुबह नहीं, फिर शाम नहीं, पल भर भी बिसरे राम नहीं। अत शाश्वत शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। कहते हैं दूलनदास जी, कौन करो मेहमनिया, आंगन में संत चला आया है। अब कौन के प्रेम में पागल हो गए हैं, अब कोई शिष्टाचार निभाना मुश्किल हो रहा है। शिष्टाचार निभाने के लिए जो बचेगा, जो अहंकार के तल पर होगा, वही तो शिष्टाचार निभाएगा। संत तो के पास अहंकार होता कहाँ है, वो तो ओंकार में जीता है। तो संत शिष्टाचार कैसे निभाएगा? एक बात याद रखना, आंतरिक शिष्टाचार शील है, बाहरी शील शिष्टाचार है। और शिष्टाचार जो निभाता है उसके लिए थोड़ा अहंकार होना चाहिए, कम से कम दूसरे का बोध होना चाहिए, तब तो शिष्टाचार करेगा, तब तो मेहमान नवाजी करेगा। कहते हैं कि मैं तो बचा ही नहीं और मेरे आंगन में संत चला आया है, और शिष्टाचार निभाऊं तो कैसे निभाऊं, कौन करो मेहमनिया। अब कहते हैं निहुरी निहुरी मैं अंगना बुहारूं। अब संत के गुणधर्म शुरू हो जाते हैं। कहते हैं कि भीतर इतना शील पैदा हो गया है और संत वही है जो शीलवान है। निहुरी निहुरी मैं अंगना बहारो, सफाई कर रहे हैं। संत को कहां उठाएं, कहां बिठाएं, क्या खिलाएं, क्या पिलाएं। निहुरी निहुरी मैं अंगना बहारों। ऐसा शीलवान होता है संत, ऐसा विनम्र होता है संत। गौतम बुद्ध कहते हैं, चंदनम तगरम वापी उपलम अथवस्य की एतेसम गंध जातानम शीलगंधो अनुत्तरो। माना कि चंदन में सुगंध है, माना कि तगर में सुगंध है, अगरबत्ती में खुशबू है, माना कि जूही में सुगंध है, माना कि कमल में सुगंध है, चंदनम तगरम वापि उपलम अथवस्य की एतेसम गंध जातानम शील गंधो अनुत्तरो। मगर इन सबों की सुगंध से शील की सुगंध प्यारी है, अनुपम है। कबीर साहब से किसी ने पूछा कि सुख कैसे मिलेगा? कबीर साहब ने यह नहीं कहा धन प्राप्त करो, कि शक्ति प्राप्त करो, कि बल प्राप्त करो, कि बुद्धि प्राप्त करो। कहते हैं सुख का सागर शील है, को न पाया था, शब्द बिना साधु नहीं, दरब बिना नहीं शाह। शीलवान हो जाओ और फिर देखोगे शील के पीछे पीछे सुख आ जाता है। किसी ने पूछा कबीर साहब से सबसे बड़ा कौन है? ये नहीं कहा कबीर ने कि जो बुद्धिमान है, कि बलवान है, कि शक्तिमान है, कि धनवान है। कबीर साहब कहते हैं शीलवंत सबसे बड़ा, सब रतनन की खान, तीन लोक की संपदा रही शील में आन। शील पैदा करो और वही संत है जो शीलवान है, जिसमें भीतर से एक विनम्रता पाओगे, केवल दिखावे के लिए नहीं। दिखावे के लिए जो विनम्रता होती है, याद रखना, वो बड़ी खतरनाक होती है। अति विनयम दुष्ट लक्षणम, जो बहुत अति विनयी दिखाई पड़े समझना बहुत दुष्ट होगा। बाहर से इतनी विनम्रता क्यों दिखा रहा है? संत तो भीतर से विनम्र होता है, लेकिन पाखंडी नहीं होता, प्रामाणिक होता है। संत की विनम्रता प्रामाणिक विनम्रता है। कहते हैं दूलनदास कि पहली बात धन्यता में जीता है संत, दूसरी बात आज में जीता है संत, तीसरी बात शीलवान होकर के विनम्रता में जीता है संत। अब चौथी बात की ओर इशारा कर रहे हैं, कहते हैं मातों में प्रेम लहरिया, प्रेम में मस्त हो जा रहा हूं। ये प्रेम करने की शुद्ध रीति है, याद रखना। जब तुम किसी को प्रेम करते हो तो फिर क्या होते हो? मूर्छित हो जाते हो। जिसको तुम प्रेम करते हो उसकी तो याद करते हो, मगर, मगर खुद को भुला देते हो। मगर संत जब प्रेम करता है, एक साधक जब प्रेम करता है, तो उस प्रेम में आत्मस्मरण आता है। ओशो कहते हैं अगर कहीं तुम ध्यान की साधना कर रहे हो और प्रेम उससे पैदा नहीं हो रहा है, तो समझना कि ध्यान की साधना में, साक्षी की साधना में कहीं भूल हो रही है। और अगर प्रेम के मार्ग में चल रहे हो और उससे होश नहीं पैदा हो रहा है, साक्षी नहीं पैदा हो रहा है, तो समझना कि प्रेम की साधना में कहीं भूल हो रही है। तो ठीक कहते हैं कि मातों में प्रेम लहरिया, लेकिन एक पैसिव प्रेम है, एक विशुद्ध प्रेम है, जिसमें तुम ऐसे याद करते हो कि प्रेमी के प्रेम की तरंगें, प्रेमिका के प्रेम की तरंगें तुम्हारी ओर आ रही है, तुम उसके केंद्र हो जा रहे हो, उस स्मरण में तुम खुद शामिल हो, जिसको ओशो कहते हैं समग्रता, टोटलिटी। टोटलिटी जहां है वहां तुम शामिल हो। अगर तुम शामिल नहीं हो तो बात खंडित है, वह याद खंडित है।
वह ध्यान खंडित है जिस ध्यान में तुम नहीं शामिल हो, वह प्रेम खंडित है जिस प्रेम में तुम नहीं शामिल हो। लेकिन दूलनदास कह रहे हैं मातों में प्रेम लहरिया, मातों मैं, याद रखना, खुद भी मैं माता जा रहा हूं उस प्रेम की लहर में। यह विशुद्ध प्रेम है, ये पैसिव प्रेम है। इसको एक नए अंदाज में सुनो। सौभाग्य एक है संत मिलन, है अमृत केवल संत वचन, पूंजी है केवल नाम ज्ञान, साधना एक है नाम श्रवण, सब धर्म कर्म एक झांसा है, बच्चों का खेल तमाशा है, अतः अमृत शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। और क्या कहते हैं, भाव के भात प्रेम के फूल का ज्ञान की दाल उतरिया। बड़ी प्यारी उपमाएं दे रहे हैं। संत कि को कह क्या खिलाएं क्या पिलाएं, तो कहते हैं कि भाव के भात, भाव का भात परोस रहे हैं। फीलिंग में जीता है संत, विचार से नहीं जीता है, फीलिंग से जीता है। और साधना का पहला कदम यही है कि तुम थिंकिंग से फीलिंग में चले जाओ, तो भाव में जीता है। और ज्ञान की दाल उतरिया, और दाल क्या खिलाएगा अपने संत को? ज्ञान होना चाहिए, विवेक होना चाहिए, प्रज्ञा होनी चाहिए। केवल भाव से नहीं होगा, भाव और प्रज्ञा साथ साथ। काठमांडू में शिवपुरी बाबा की समाधि है और उस समाधि पर दो शब्द लिखे हैं, डिवोशन एंड डिस्क्रिमिनेशन। मुझे बड़ा प्यारा लगा। दोनों बातें चाहिए, डिवोशन भाव भी चाहिए और डिस्क्रिमिनेशन प्रज्ञा भी चाहिए, विवेक भी चाहिए। ज्ञान की दाल उतरिया, दूलनदास के साईं जगजीवन, गुरु के चरण बलिहरिया। दूलनदास के गुरु जगजीवन साहब थे, उनकी याद करते हुए कहते हैं बस गुरु के चरण बलिहरिया, गुरु के चरणों के प्रति हमेशा अहोभाव हो। देखा संतों के कितने प्यारे गुण होते हैं। धन्यता में जीता है संत, अहोभाव में जीता है संत, और आज और अभी में जीता है संत, वर्तमान में जीता है संत, और फीलिंग में जीता है संत, भाव में जीता है संत, और प्रज्ञा में जीता है संत, होश में जीता है संत, और प्रेम में जीता है संत। प्रेम से भीगा भीगा, प्रेम से मस्त मस्त, ऐसे जीता है। और ऐसे अगर जीना शुरू करो तो याद रखना वही जीवन धन्य हो जाता है। धन्यता ऐसे नहीं आती जिसमें प्रेम हो, जिसमें ज्ञान हो, जिसमें शील हो, जिसमें होश हो। उसी जीवन में, उसी जीवन के आंगन में संत पदार्पण कर जाता है पहले, गुरु पदार्पण कर जाता है पहले, और फिर गुरु के पीछे पीछे गोविंद आ जाता है। तो पहले गुरु को रिझाओ, गुरु को रिझाकर गोविंद को रिझाओ, यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Knowledge.